हलो फ्रेंज अपना किजन में आपका स्वागत है अंडा करी तो आपने कई बार कई तरीके से बनाया होगा और अनेकों बार खाया होगा पर फ्रेंज आज मैं आपके लिए एकदम नया अलग और पहुत ही आसान तरीका लेकर आई हूँ जो आपको और आपके फैमली को बहु और एक प्याज में दो भाग कर ली हूँ टमाटर को भी मैं अच्छे से पाले धो ली हूँ और एक टमाटर में दो भाग कर ली हूँ और इनके भी पीछे के भाग को अटा दी हूँ तो सबसे पले हम क्या करेंगे अंडों में कट्स लगा लेंगे तो ऐसे नाइफ के का इस्तमाल कर रहे हूं लेकिन आप अपने जरूत की साबसे अंडे कम यह जादा कर सकते हैं जितना आपको जरूत हो अब चुले पर चड़ा देंगे कडाही गैस ओन करके इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मज तेल मैं आप सर्सुक के तेल का इस्तमाल कर रहे हूं लेकिन आप कोई भी कुकिंग और ले सकते हैं जो आप खाते हूं जो आपको पसंदो तेल को पाले अच्छे से गरम होने देंगे तेल गरम होते ही इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मज जीरा साथी में डाल देंगे बारिक कटी हुई लहसन तो मैं आप 4-5 लहसन के कलियों को बारिक टुकणों में काट करके लिए हूं गैस का फ्लिम इस टाइम मीडियम रखेंगे मीडियम फ्लिम पर जीरा और लहसन को कुछ सेकेंद तक फ्राई कर लेंगे जैसे यह हलका सा फ्राई हो जाते हैं इसमें डाल देंगे कटे हुए प्याच तो मैं आप चार प्याच लिए हूँ आप चाहें तो 5 या 6 भी ले सकते हैं प्याच बहुत अच्छा टेस्ट लाता है इसमें क्योंकि हम प्याच का यहाँ पर अलग तरीके से इस्तिमाल करने वाले हैं अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इनको मीडियम फ्लिम पर एक मिनट तक फ्राई करेंगे फ्राई करते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे ताकि इनकी कल्या खुल करके अलग हो जाएं तो इनको फ्राई करते समय बीच बीच में ऐसे चलाते रहेंगे जैसे जैसे हलका सा cook होते जाएंगे इनकी कल्यां देखे इस तरीके से खुल करके अलग होती जाएंगी तो प्याज बिल्कुल अच्छे से soft हो गया है बस कुछ सेकने तक और fry कर लेते हैं ताकि इनका color हलका सा change हो जाए तो देखे फ्रिंस इनका color हलका सा change हो गया है कोई-कोई प्याज का कली नहीं खुला है तो ऐसे इस पैचुला से मैश कर लिजी हलक के हाथों से बिल्कुल इजली ये खुल जाएंगे ये देखे तो बस प्याज हमारा बिल्कुल अच्छे से cook हो गया है अब हम इसमें डाल देंगे उगले हुए अंडे गैस का flame medium ही रखेंगे अब हम क्या करेंगे अंडो को भी एक मिनट तक medium flame पर fry कर लेंगे तो अंडो को जादा fry नहीं करना है इसलिए मैं प्याज के साथ ही इनको add कर ली हूँ अब देख सकते हैं अंडे बिल्कुल अच्छे से fry हो गया है तो इस recipe के लिए अंडो को इतना ही fry करना इससे ज्यादा fry नहीं करना है प्याज भी देख सकते हैं हलके से और कूख हो गया है तो बस अब हम इसमें डाल देंगे दो चमच अद्रक लहसन का पेस्ट और इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे गैस का फ्लेम इस टाएं मीडियम टू लो रखेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर अद्रक लहसन के पेस्ट को दो मिनट तक भून लेंगे ताकि जो इनका कच्छा पन है न वो निकल जाए भूनते समय बार बार चलाते रहेंगे जिसे की नीचे तले में चिपके नहीं तो दो मीना ठोगे मुझे इनको मीडियम टू लो फ्लेम पर भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंज इन में से तेल सेपरेट हो रहे हैं और ये खूब अच्छे से भून गया है अब हम इसमें डाल देंगे आधा चमच धनिया पावडर आधा चमच जीरा पावडर आधा चमच हल्दी पावडर एक चमच लाल मिर्च पावडर स्वाद अनुसार नमक और साथ ही में डाल देंगे कटे हुए टमाटरों को भी अब इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गयास का फ्लिम इस टायम एकदम लो रखेंगे लो फ्लिम पर इनको ढख करके 3-4 मिन तक पकाये जिसे की टमाटर भी हलके से सोफ्ट हो जाएंगे और मसाले भी अच्छे से कूक हो जाएंगे तो फ्रेंस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और अगर आप मेरे चैनल परना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो इनको पकाते समय बीच-बीच में देखिए इस तरीके से धकन अटाटा करके चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे जिससे किये 4 तरफ बढ़िया से कूख होँ और नीजे से एक ही तरफ जले नहीं तो बस बार बार ढकन अटाटा करके चलाते हुए इनको पकाएंगे और फिट से ढख देंगे तो तीन से चार मिनट होगे मुझे इनको लो फ्लेम पर पकाते हुए और आप देख सकते हैं इनमें से तेल सेपरेट हो रहा है मसाले भी खूब अच्छे से कुक हो गाया है और टमाटर भी एकडम अच्छे से सॉफ्ट हो गाया है अब हम क्या करेंगे ऐसे स्पैचुला से टमाटर को मेश कर से भी कinery लें और इनकी स्कीन मेंस कर से भी यसकी मेश करsetए तो मैं आपे 5 हरी मेर्च ली हूँ, इनको बीच से चीरा लगा करके इसमें इस्तमाल कर रहे हूँ, इसमें हरी मेर्च का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, साथी में डाल देंगे आधा चमच गरम मसाला पाउडर, अब इनसा भी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, गयस का फ मीडियम फ्लेम पर 3-4 मिनट तक पका लेंगे, तो 3-4 मिनट होगे मुझे इनको मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए, और ये देखिए फ्रिंस हमारी सुपर डिलिशयस एग करी बन के रेड़ी है, एकदम कम मसालों से और बहुत ही जादा डिलिशयस, अब हम इसमें डाल दें और ढख करके इनको ऐसे ही 2-3 मिनट तक छोड़ देंगे, ताकि हरा धनिया का और गी का दोनों का फ्लेवर इसमें अच्छे से चला जा, उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे, तो ये लिजी फ्रिंस तयार है हमारा सुपर टेस्टी सुपर डिलिशयस एग करी एकदम नए त टेंपटिंग, यकीन मानिए फ्रिंस खाने में ये सुपर डिलिशयस लगता है, तो फ्रिंस इस तरीके से एग करी जरूर बना करके देखिएगा, जिनको भी इस तरीके से बना कर खिला देंगे ना, सब लोग तारीफ करते नहीं थकेंगे, और उंगलिया चाट चाट करके देखाएंगे, तो रेसिपी को ट्राइ करें पसंद है, तो लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें